हेलो दोस्तों, एमसीसी राउंड वन अलॉटमेंट हो चुका है। उस अलॉटमेंट से रिलेटेड मैंने आपको पिछले वीडियो के अंदर बोला था कि मैं कुछ डेटा एनालिसिस करके आपके सामने लाऊंगा और वो आपको बहुत हेल्पफुल होंगे। अब आप कहेंगे कि सर ये हमारे लिए कैसे हेल्पफुल होंगे? राउंड टू Counselling अभी भी बाकी है। राउंड टू Counselling का एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जाने वाला है, मुझे कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, मेरी रैंक क्या है और क्या जिस कॉलेज में मैं जाना चाहता हूं उस कॉलेज के अंदर राउंड वन Counselling का कट ऑफ क्या रहा हुआ है। तो दोनों को देख करके एंटिसिपेशन ले सकते हैं कि यार यहां मैं जा सकता हूं। ओके, तो इसलिए आपके लिए डेटा जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जो राउंड वन Counselling allotment के ऊपर बेस्ड है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट डेटा क्या है सर? AIIMS जितने भी हैं उनके सबकी कट ऑफ पता लग जाए। सर जो स्टेट मेरा है वहां पर ऑल इंडिया कोटा की कट ऑफ है वो पता लग जाए, कैटेगरी वाइज सभी कैटेगरी की। और सर मेरे स्टेट में मुझे नहीं मिल सकता है तो अदर स्टेट की जो है, जैसे कर्नाटका हो गया, जहां पर वेस्ट बंगाल हो गया या बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, जहां पर ज्यादा ज्यादा कॉलेजेस है वहां की कट ऑफ पता लग जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा कि हम पहले से अनुमान लगा लें। तो इसलिए मैंने आपके सामने डेटा पेश किए हैं। तो आप देखिए जितने भी मैं स्लाइड आपके सामने रखता हूं आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, सारी स्लाइड्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ओके, स्टेट वाइज जितने भी कॉलेजेस हैं उनकी सबने कॉलेजेस की जो लास्ट कट ऑफ है वो हमने इसमें दे रखी है। देखिए सबसे पहले यहां पे देखिए हमने AIIMS न्यू दिल्ली का दिया है, उसके बाद AIIMS भटिंडा के डेटा है, उसके बाद AIIMS गोरखपुर, AIIMS कल्याणी, स्क्रीनशॉट ले लो, AIIMS रायबरेली और AIIMS बिलासपुर, ओके जो हिमाचल प्रदेश के अंदर है उसकी है, बिलासपुर दूसरा नहीं है, ये देखिए हिमाचल प्रदेश वाला है। AIIMS Guwahati, AIIMS Jammu, AIIMS Mangalagiri, AIIMS Rajkot और AIIMS जो तेलंगाना में वीवी नगर में, AIIMS भुवनेश्वर है, इनकी कट ऑफ है, आप स्क्रीनशॉट ले लो। AIIMS Deoghar, AIIMS Jodhpur, AIIMS Patna, AIIMS Nagpur, AIIMS Raipur, AIIMS Rishikesh, AIIMS Bhopal. तो इस तरीके से ये टोटल AIIMS जो थे उनकी कट ऑफ थी। आप डेटा देखिएगा, खुद कंपेयर करिएगा कि आप देखेंगे कि आपके स्टेट के जो ऑल इंडिया कोटा के 15% के अंडर आने वाले कॉलेजेस के कंपैरिजन में AIIMS को लोगों ने कितनी प्रायोरिटी दी है, इन अपनी अपनी कैटेगरी का कंपैरिजन करके आप देख लीजिएगा। ओके, अब बात करते हैं JIPMER की। सर JIPMER की क्या कट ऑफ रही है, JIPMER कहां तक मिला है? तो देखिए मैंने जैसे सभी AIIMS का कट ऑफ दिया है लास्ट सीट का, वैसे JIPMER का भी है हमारे पास में। तो आप लोगों को पता होना चाहिए JIPMER जो मेन है वो पौंडीचेरी में है, दूसरा जो है वो कराईकल के अंदर है। दोनों का कट ऑफ मैंने आपके सामने रख दिया है कि सभी कैटेगरी का किस किस कैटेगरी में कौन कौन सा सीट जो है लोगों ने ऑप्ट किया। ओके, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
मौलाना आजाद मेडिकल कॉलेज। अब मैं बात कर रहा हूं स्टेट के ऊपर जा रहा हूं, पर्टिकुलर स्टेट के अंदर ऑल इंडिया का 15% कोटा जो है उसके अंदर क्या कट ऑफ रहा है। ओके, तो देखिए दिल्ली के अंदर मौलाना आजाद का कट ऑफ, उसमें जो जो कैटेगरी अप्लाई होती है वो सारी कैटेगरी मैंने मेंशन कर दी है। वैसे वीएमएमसी के अंदर आप ऑल इंडिया कोटा से मैं आपको स्पेशली मेंशन करके दे रहा हूं, यहाँ पे यहाँ पे जो मैंने कॉलेज लिखे हैं वो ऑल इंडिया कोटा सीट के लिए लिखे हैं, इंटरनल कोटा के लिए नहीं रखे हैं, स्टेट कोटा के लिए नहीं रखा है। यानी कि राजस्थान का कैंडिडेट अगर मौलाना आजाद में जाना चाहता है तो उसके लिए जो एप्लीकेबल सीट्स हैं, open seats all India quota की, उनके डेटा लिखे गए हैं कि वो लास्ट सीट जो है 15% की, वो सब कैटेगरी जो है अपनी अपनी कैटेगरी में कौन कौन सी रैंक एआईआर जो है उसके ऊपर ऑप्ट हुई है। ओके, तो ऐसे मौलाना आजाद का हो गया, वीएमएमसी का हो गया, UCMS Lady Hardinge medical college, ऐसे मैंने आपको दिल्ली का सारा दिख दिया है। अब स्टेट को मैंने ऐसे चार्ट के अंदर दिया है, आपको उस चार्ट में देखना है कि सारे मेडिकल कॉलेज जहां पर बहुत ज्यादा है उनमें मैंने आपको आइडिया लगाने के लिए टॉप थ्री और लास्ट थ्री मेडिकल कॉलेजेस के कट ऑफ रैंक दे दिए कि लास्ट इस स्टेट के अंदर ये मेडिकल कॉलेज है उसमें इस रैंक के ऊपर कॉलेज गया था। ओके, तो देखिए केरला, केरला के टॉप थ्री जो है ये तीन मेडिकल कॉलेजेस हैं जिनकी जनरल, जिसको अपन बोलते हैं unreserved category, UR category, UR, SC, ST और जनरल की पर्सन विद डिसेबिलिटीज की कैटेगरी के अंदर सबकी अपनी अपनी कैटेगरी की एआईआर मैंने मेंशन कर रखी है। तो आप देख सकते हैं कि टॉप थ्री केरला के अंदर ये कट ऑफ गया है, ये रैंक के अंदर लास्ट सीट उठा है। ऐसे लास्ट थ्री जो है वो ये कॉलेजेस हैं केरला के। ओके, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट देखिए राजस्थान के टॉप थ्री और लास्ट थ्री यहां पर मेंशन करे गए हैं, आप इसके अंदर स्क्रीनशॉट ले लो। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, हरियाणा। हरियाणा के अंदर आप जानते हैं कि चार ही मेडिकल कॉलेजेस हैं, इसलिए टॉप थ्री और लास्ट थ्री बनते ही नहीं है, तो सारे कॉलेजेस मैंने यहां पे मेंशन कर दिए हैं। ओके, बिहार, बिहार में ज्यादा कॉलेजेस है इसलिए टॉप थ्री और लास्ट थ्री मैंने यहां पे मेंशन किए हैं, तो इससे आइडिया लग जाएगा आपको। आपको बीच के कॉलेजेस नहीं भी होंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि बिहार में क्या कट ऑफ जाएगी। ओके, राउंड टू काउंसलिंग के अंदर आप देखिए उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के डेटा आपके सामने है। वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल के टॉप थ्री और लास्ट थ्री कॉलेजेस दे रखे हैं। इसी तरीके से उड़ीसा के अंदर टोटल मेडिकल कॉलेज पांच है जिसका डेटा आपके सामने है, तो आप देख सकते हैं। यहां पर टॉप थ्री नहीं लिख सकते आप लोग, यहां पर ये काटना पड़ेगा क्योंकि यहां पर जितने टोटल मेडिकल कॉलेजेस हैं उड़ीसा के अंदर वो हमने मेंशन कर दिए हैं। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप।
यहां पर देखिए झारखंड के अंदर जो है वो हमने टॉप थ्री नहीं है, झारखंड के अंदर भी तीन ही मेडिकल कॉलेजेस है, अगेन टॉप थ्री नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। ये झारखंड मेडिकल कॉलेज जो है इनका आप कट ऑफ देख सकते हैं, तीनों मेडिकल कॉलेजेस का। ओके, ऐसे ही छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के भी सारे मेडिकल कॉलेजेस हमने ले लिए हैं यहाँ पर। आप देखिए छत्तीसगढ़ में छह मेडिकल कॉलेजेस हैं, छत्तीसगढ़ के छह के छह मेडिकल कॉलेजेस की कट ऑफ आपके सामने है। ओके, और यहाँ पर देखिए आंध्र प्रदेश में बहुत सारे मेडिकल कॉलेजेस हैं, तो टॉप थ्री और लास्ट थ्री आंध्र प्रदेश के, इसका आप कट ऑफ स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तेलंगाना, तेलंगाना के टॉप थ्री नहीं है, तेलंगाना के टोटल मेडिकल कॉलेजेस हमने यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं आपके सामने, और ये कंप्लीट मेडिकल कॉलेजेस आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। ओके, अब आप देखिए तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु में नंबर ऑफ मेडिकल कॉलेजेस बहुत सारे हैं, इसलिए हमने यहाँ पे टॉप थ्री और लास्ट थ्री को यहाँ पे मेंशन कर दिया है, इनकी कट ऑफ है और आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, इसी तरीके से कर्नाटका में भी बहुत सारे मेडिकल कॉलेजेस हैं, उनके भी टॉप थ्री यहाँ पर है और लास्ट थ्री कट ऑफ यहाँ पर है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ देखिए पंजाब के अंदर आपको पता है कि तीन ही मेडिकल कॉलेजेस हैं, तीनों का तीनों का हमने मेंशन कर दिया है। ओके, फिर आप देखें हिमाचल प्रदेश की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में छह मेडिकल कॉलेजेस हैं टोटल, ऑल इंडिया कोटा से 15% कोटा ऑल इंडिया का, उसमें ये कट ऑफ गई है। आप हिमाचल प्रदेश वाले कैंडिडेट आइडिया ले सकते हैं और जिनका कट ऑफ हाई जाता है वो स्टेट भी यहाँ पे जा सकते हैं। आप देखिए उत्तराखंड के अंदर, उत्तराखंड में दो ही मेडिकल कॉलेज हैं, चंडीगढ़ में एक है, मेघालय में एक है, त्रिपुरा में एक है, मिजोरम के अंदर एक है। आप देखिए असम के अंदर टोटल मेडिकल कॉलेजेस कितने दिख रहे हैं आपको, पांच असम के अंदर मेडिकल कॉलेजेस दिख रहे हैं, पांचों के पांचों असम के आप कट ऑफ देख सकते हैं यहाँ पर है। इसी तरीके से यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश के अंदर मेडिकल कॉलेज है, उसका आप देख सकते हैं। मणिपुर में दो है, दोनों की कट ऑफ आपके सामने है ऑल इंडिया की। अंडमान एंड निकोबार की ये कट ऑफ आपके सामने है। ओके, तो इस तरीके से हमने सारे स्टेट की जो ऑल इंडिया कोटा की 15% सीट की लास्ट की और टॉप की मेडिकल कॉलेजेस या फिर किसी किसी की सारे मेडिकल कॉलेजेस की हमने आपको लिस्ट प्रोवाइड कर दी है। अब आप देखिए कि राउंड टू Counselling के अंदर आपका कट ऑफ किसके आसपास जा सकता है, कितने लोग छोड़ेंगे, कितने स्टेट में मूव करेंगे, इस तरीके से कट ऑफ डिसाइड होगा। एक बात सबसे इंपॉर्टेंट है वो सुन लीजिएगा लास्ट में, जिन कैंडिडेट को स्टेट में कंफर्म सीट मिलने का अगर पूरा पूरा भरोसा हो जाता है तो वो राउंड टू Counselling को ज्वाइन ना करें। क्यों ना करें? इससे दो फायदे हैं। किसी और का भला होगा कि आप क्या करेंगे कि आप जब ज्वाइन नहीं करोगे तो आपकी एआईआर का ऑल इंडिया कोटा सीट आप छोड़ दोगे, तो जो बच्चे जिनको रैंक उनके स्टेट के अंदर एआईआर से नहीं मिल रही है तो फिर वो कहीं ना कहीं तो एआईआर की कॉलेज ले लेंगे ना, ऑल इंडिया कोटा की कॉलेज ले लेंगे ना।
अगर आपने ज्वाइन कर लिया, सीट आपको अलॉट हो गई और आपने सीट छोड़ दी, आप वहां जाकर के रिपोर्ट नहीं किया, तो वो सीट किसको ट्रांसफर होगी? उसी स्टेट के अंदर ट्रांसफर हो जाएगी। मतलब सिर्फ फायदा किसको मिलेगा उस सीट का? उस स्टेट के कैंडिडेट को ही मिलेगा। और कोई अगर ऐसा राजस्थान का कोई कैंडिडेट है, मान लो उसको जाना है कोई भी मेडिकल कॉलेज में, तो अगर आप ज्वाइन नहीं करते, अगर आप राउंड टू Counselling में जाते ही नहीं, तो वो सीट खाली रहती और वो ज्वाइन करता तो फिर उसको अलॉट हो जाती ना वो सीट। तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा, हंड्रेड परसेंट कंफर्मेशन हो कि स्टेट में मिल जाएगा, मेरा रैंक अच्छा है, आप राउंड टू Counselling को ज्वाइन ही मत करिए। अगर ज्वाइन करेंगे तो आपको अलॉट होगी, अलॉट होगी तो आप छोड़ोगे, छोड़ोगे तो वो स्टेट में ही जाएगी, स्टेट वालों को ही फायदा होगा, अदर स्टेट वाले लोग उसका फायदा नहीं उठा पाएंगे। दूसरों का भला करिए, ओके। ये थोड़ा सा ट्रिक जरूर ध्यान रखिएगा, आपको दुआएं मिलेगी, ठीक है जी। तो थैंक यू सो मच। और भी बहुत सारे वीडियोस आपको डालेंगे Counselling से रिलेटेड, कोई सजेशन, कोई बात आपको कहनी है तो कमेंट में कहिएगा, बिल्कुल उसी को हम अमल करेंगे। Thank you so much.